दोस्तों आप सबका स्वागत है LearnX के इस नए लेसन में मैं हूँ आपकी ट्रेनर जैनी और आज हम सीखेंगे कि कैसे बता सकते हैं हम अपने दोस्तों को या जानने वालों को अपने देश, शहर या गाओं के बारे में है ना मज़िदार टॉपिक दोस्तों हम में से कई लोग अपने सपनों को या ड्रीम्स को पूरा करने के लिए अपने होमटाउन को छोड़ कर निकलते हैं ताकि हम महनत करके अपने अमबिशन्स को अचीव कर सकें लेकिन फिर भी दूसरी जगह कोई भी दूसरी जगह जब हम अपना होमटाउन छोड़ के जाते हैं तो हमें अपने घर की या तो हमें अपने होमटाउन को लेके बहुत ही जादा याद आते हैं हम बहुत emotional हो जाते हैं क्योंकि उस जगर से हमारी बच्पन की यादे जुड़ी हुई होती है इन फैक्ट हमें अच्छा खासा वहां पे वक्त जो गुजारा होता है तो वो सब feelings बहुत ही special होती है और फर्ज कीजिए कि आपको सामने से किसी भी दोस्त या कलीग ने पूछ ल तब तो हम इतने ज़ादा उचाहित याने के excited हो जाते हैं हम अपने hometown के बारे में बताने के लिए है ना मेरे साथ तो अकसर होता है I'm sure आप लोगों के साथ भी यह होता होगा तो हम उन्हें अपने hometown के बारे में कैसे बता है और यह भी होता है कि अब हम उनकी भी स्टोरी सुनने के लिए excited रहते हैं तो यह conversation शुरू होती है तो friends, आज का हमारा topic यही है कि आप अपने hometown के बारे में कैसे बता सकते हैं या फिर किसी को भी जो भी आपके दोस्त हैं या कलीग हैं जो भी हैं उनको जानकारी कैसे दे सकते हैं English में हर बार की तरह इस बार भी मैं आपने पहले हिंदी की वाक्य बताऊंगी फिर वही वाक्य मैं इंग्लिश में दोराऊंगी आप अच्छे से स्युनेगा और अगर कोई शब्द या तो किसी का अर्थ मिस हो जाए तो आप दुबारा pause करके रोक करके दुबारा देख सकते है चलिए तो फिर शुरू करते हैं हमारा लेसन हर किसी को अपने शेहर से प्यार होता है क्यों एवरिबदी लव्स देर होम टाउन इसंट इट वो शायद इसले भी कि शायद याही अपने हर चीज पहले बार की थी या सीखी थी तो सबसे पहले मुझे घर के पास वाला जो एक पेड है उसकी याद आते है लोग वहां बसंत में बहुत सारी पतंगे उडाते है पीपल देर फ्लाइए लॉर अफ काइट इन स्प्रिंग मैंने अपनी दसवी कक्षा तक की पढ़ाई वही से की है आई स्टड़ी देर तिल माइ मेट्रिकलेशन मैंने साइकल, मोटर साइकल और कार चलाना भी वही से सीखा कुछ ऐसी जगह भी है जहां पे बहुत ठंडी पढ़ती है तो तब अब कैसे बताएंगे अपने दोस्तों को आप ऐसे कुछ बोल सकते हैं जैसे कि सर्दियों में ठंड के मारे कुलफी जम जाती है चिलिंग विंटर्स फ्रीजर्स लाइक आइस क्रीम तीन से चार रजायां लेकर हमें सोना पड़ता है यहां पर चिलिंग का मतलब होता है बहुत जादा ठंडा होना और क्विल्ट का मतलब होता है रजाय बरसात ऐसी कि पानी के घर अंदर घुसा चला आता है अब जब हमने ठंड की वे बात के लिए तो अब बारिश को भी क्यों छोड़ें रेंज आ साच दा दी वाट फ्लाद्स दी हाउस और च्छते टपकने लगती हैं और रूफ बिगिन तो लीक अगर आपके होमटाउन में नदिया होती हैं तो आप ऐसे कुछ बता सकते हैं जैसे की दो नदिया हैं वहां यमुना और कर्णा और कुछ ही दूर पहाड बे शुरू होते हैं कुछ ही दूर पहाड शुरू होते हैं आप अपने शहर या गाव की पॉपलेशन में भी पॉपलेशन की बार में भी उन्हें ग्यान दे सकते हैं आप उन्हे कुछ बता सकते हैं, जैसे कि हमारे शहर की आवादी लगबग 15 लाख है, हमारे शहर की आवादी लगबग 15 लाख है, our town has a population of around 15 लाख, पढ़ाई के लिए आसपास से इलाकों से, सब लोग वहीं आते हैं, It's an education hub, education hub, उसी जगा को कहते हैं, जहां बहुत सारी schools और colleges हों, और इसी वज़ा से लोग वहाँ दूर दूर से पढ़ने आते हैं, वैसे इसी वाक्यों को हम ऐसे भी कह सकते हैं, People from surrounding areas come there for their studies, surrounding मतलब इर्द गिर्द, अब education hub है, तो आप college के बार में भी बता सकते हैं, तो जैसे कि आप कह सकते हैं, वहाँ तीन engineering college है, दो medical colleges है, दो MBA institutes है, और दो fashion designing institutes है, हर जगा के लोगों की एक अलगी खूबी होती है, उनमें अलग प्रकार की खूबियां होती हैं, और आप उनके बारे में भी कुछ इस तरीके से बता सकते हैं, जैसे कि वहां के लोग बहुत महनती हैं और मिलनसार हैं, पीपल देर are very hard-working and friendly, कही जानी माने हस्तियां हैं हमारे शहर से, हस्तियां मतलब famous personalities, हर धर्म और संप्रदाय की लोग वहां प्यार से रहते हैं, पीपल from every religion and section coexist with love there, coexist का मतलब होता है, मिल जुल कर साथ में रहना, हर दूसरे घर से कोई न कोई तो फॉज में है ही, every second house has someone in the army, every second house has someone in the army, वहां की औरते भी कम नहीं है, women there are also no less, homemaker से लेकर scientist तक वहां की औरते हर field में आगे हैं, from being a homemaker to a scientist, women there are progressive in all the fields, progressive का मतलब है अगरिनी, आगे बढ़ने की सोच रखने वाली, अब आपको अपने शहर में कौन कौन से काम होते हैं, वह कैसे बताने हैं, आप ऐसे कुछ बता सकते हैं, जैसे की वह एक और द्योगिक शहर है, ज्यादा तर लोग व्यवसाइक हैं वहां पर, it's an industrial town, most of the people are into business, industrial मतलब और द्योगिक, खेल कूत का वहां बहुत बोल बाला है, sports is a big thing in our town, बोल बाला मतलब big thing, मेरे शहर ने काफी विख्यात खिलाडी दिये हैं, मेरे शहर ने कई विख्यात खिलाडी दिये हैं, my hometown has produced some very well known sports persons. वहां के लोग पैसे का आदर करते हैं, मगर उसके पीछे भागते नहीं है, people there respect money but never run after it. लोग अपनी जड़ों से जुड़े हैं और रिवाजों का आदर करते हैं, people are attached to their roots and respect the tradition. कि दोस्तों हम देखते हैं कि हमारे गाउं शहर में यह रिवाजों का बहुत महत्वपून होता है, attached मतलब जुड़े हैं, tradition मतलब रिवाज. मेरा घर जील के पास है, मेरा घर जील के पास है, my home is near the lake. जील एक बहुत बड़े पार्क में हैं, जिसे city center कहते हैं. Lake is in a very big park called as city center. वहां हाल ही में दो बड़े मॉल खुले हैं, जिन में multiplex भी हैं. Recently, two big malls have opened there, which also have multiplex cinema halls. हमारे शहर में तीन बड़े पार्क हैं और तीन ही बड़े मैदान. Our town has three big parks and three big playgrounds. हमारे शहर की कुलफी ताजी मलाई से बनी पेस्ट्रियां और उन बहुत मशूर है. Our town is famous for its traditional milk ice cream, fresh cream, pastries and wool. मान लीजिये कि आपका शहर टूरिस्ट का जो प्लेस होता है, टूरिस्ट अट्रेक्शन के जो कुछ-कुछ प्लेसे होता हैं, उससे काफी नस्दीक है. तो आप कैसे कह सकते हैं? इन जगहों तक पहुशने के लिए बहुत सारे टूरिस्ट हमारे शहर से गुजरते हैं. Many tourists cross our town to reach these destinations. और फिर लास्ट में आप उन्हें ये भी कहना चाहेंगे कि आप हमारे शहर जरूर आयेगा, मेरे शहर में एक बार आयेगा जरूर और आपका पूरा जोरो शोरो से स्वागत होगा. तो आप कैसे कहेंगे? Please do visit my hometown once, you'll be welcomed. तो दोस्तो, I hope आपको ये lesson पसंद आया होगा और आप सब अपने अपने hometown के बारे में सोचने भी लग गए होंगे और याद करने लग गए होंगे, है ना? तो अब आप समझ गए हैं अच्छे से कि आपको अपने hometown के बारे में English में कैसे बात करनी है या फिर कैसे describe करना है? अपने विचार और सवाल नीचे comment section में जरूर लिख के बताएगा मुझे अगर आपको ये video lesson पसंद आया हो तो definitely इसे like करिए और हमारे चानल को subscribe करना मत भूलिएगा मैं जल्द मिलूंगी ऐसे ही एक नए interesting lesson के साथ तब तक के लिए keep smiling, keep practicing English and take care, bye!